नमस्कार दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। दोस्तों, आज हम लेकर आए आपके लिए टाटा की चौदह बारह CRX. ये देखिए 2017 का मॉडल है, पूरी गाड़ी ओरिजिनल है और ये गाड़ी अवेलेबल है सेल पे। गाड़ी की कंडीशन एकदम ही बढ़िया है, नए जैसी कंडीशन है, पूरी गाड़ी ओरिजिनल है। ये देखिए, और 19 फीट लंबी है टाटा चौदह बारह CRX. गाड़ी की कंडीशन आप देख सकते हैं वीडियो में, ये देख लीजिए। देखिए पीछे की बॉडी है ये, और ये देखिए इसमें, ये देखिए एक फालका लगवाया हुआ है। ये देखिए इसका डेढ़ सौ लीटर का फ्यूल टैंक, गुजरात नंबर गाड़ी है। देख लीजिए आप गाड़ी का वॉक राउंड पहले एक बार, ये देख लीजिए इसकी बॉडी, ये देखिए, ये देख लीजिए पीछे से गाड़ी देखिए आप, देख लीजिए पीछे से भी कंडीशन वाइज बहुत ही बढ़िया गाड़ी है। एक रुपया भी आपको लगाना नहीं है। अंदर बॉडी में नई प्लेट भी लगवाई हुई है, जिसको हम चादर कहते हैं, वो भी नई लगवाई हुई है। 19 फीट लंबी हाई डेक बॉडी है। ये देखिए चादर भी अंदर नई लगवाई हुई है। एक रुपया भी आपको लगाना नहीं है, बस लेनी है और घुमानी है सर्विस करा के। ये देख लीजिए इसकी बॉडी, गाड़ी की कंडीशन एकदम ही बढ़िया है। इसके टायर सा देखिए, ब्रांड न्यू टायर टायर है पीछे के, सारे के सारे टायर नए हैं इसमें, एकदम ही बढ़िया कंडीशन में। ये इसका स्पेयर व्हील है, ये देखिए ये इसका स्पेयर व्हील, गुजरात नंबर गाड़ी है। अगर आपको अदर स्टेट में ट्रांसफ़र करवानी है तो हम आपके स्टेट की एनओसी निकाल के दे देंगे। 19 फीट लंबी टाटा की चौदह बारह CRX. इसमें तेरह टन का लोड पे लोड कैपेसिटी होता है और 120 हॉर्स पावर आता है इस गाड़ी का। ये देखिए इसके एयर के टैंक, और ये देख लीजिए, ये इसका नीचे का मैकेनिज़्म, चेचिस वगैरह, कोई एक्सीडेंट जॉब नहीं है, उसकी गारंटी मिलेगी आपको। ये देख लीजिए इसका आगे का टायर, वो भी नया है। और ये आगे का कैबिन, ये देख लीजिए चौदह बारह CRX की बेजिंग आगे बोनेट पे। और ये देख लीजिए, ये नीचे इसकी आगे लाइट, ये टर्न लाइट है बाजू में छोटी सी, ये देख लीजिए ये टर्न लाइट। और ये इसका फॉग लाइट नीचे। और ये देखिए टाटा लिखा हुआ है, टाटा का बेजिंग, और ये टाटा का सिंबल है। ये देखिए, ये देख लीजिए टाटा। ये इसका देखिए, इसका ग्रैब हैंडल पकड़ने का और ये वाइपर, ये देख लीजिए आगे का शो है इसका। और ये देखिए इसकी टर्न लाइट, साइड लाइट है। ये पीछे भी ऐसे बॉडी में लगवाई हुई है लाइट है, ये लग, ये देखिए, ये देखिए ये लाइट है, ये लाइटें लगाई हुई है। ये इसका टूल बॉक्स है नीचे, ये टूल बॉक्स है। ये देखिए इसका कैबिन में जाने के लिए, ये देखिए इसकी सीट है, ड्राइवर की सीट, ये सीट के कंट्रोल, ये सीट एडजस्ट करने के, एकदम ही कंफर्ट सीट आती है। और ये देख लीजिए इसके एक्सीलेटर, ब्रेक और क्लच के पैडल। और ये देख लीजिए इसके, ये देखिए इसमें बॉटल, वन लीटर की बॉटल भी आ जाती है, साइड में जगह है दरवाजे में उसमें। ये देखिए इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जिसमें स्पीड मीटर आता है, आरपीएम मीटर आता है, दोनों का एयर प्रेशर आता है, इस टेम्परेचर मीटर है और एक फ्यूल मीटर है। इस सारे इतने कंट्रोल दिखाते हैं आपको। इसका स्टीयरिंग व्हील, अंदर का डैश कैबिन, ये देखिए इस तरह से दिखता है अंदर का कैबिन, बहुत ही बढ़िया है कैबिन भी अंदर से एकदम नीट एंड क्लीन। ये देखिए इसका ये स्पीकर है और ये दो लाइट के कंट्रोल। और ये देखिए इसके टैप लगवाया हुआ इसमें, ये इसका ग्लव बॉक्स है अंदर छोटा सा आता है। और ये देख लीजिए कंडीशन वाइज गाड़ी बहुत ही बढ़िया है।
ये देखिए सीट पीट सब कुछ अच्छा है। और ये इसका gear knob, five speed manual transmission plus एक रिवर्स गियर मिलेगा। पावर स्टीयरिंग गाड़ी आती है। और ये इसका देखिए अंदर का मिरर, और ये दो सनवाइज़र मिल जाएंगे आपको, देख लीजिए। ये इस साइड से देखिए, ये सीट के नीचे, पैसेंजर सीट के नीचे देख लीजिए। ये देख लीजिए पैसेंजर साइड। ये देखिए इसका इंजन इधर से खुलता है, इसका केबिन ऊंचा करने का। और ये आगे का ये देखिए इसका बम्पर आता है जो टाटा से आता है, बुल गार्ड कैसा है, सेफ्टी के लिए आता है कंपनी से। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो और शेयर करो।